तो भाई आज हम लोग सॉल्व करेंगे SSC cgl 2023 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर नंबर 15। ये आपके सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आप लोग पूरा जरूर लगाइए और चैनल पर नया है सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आपके एसएससी एग्जाम्स के लिए हमेशा मैं आपको कंटेंट देता रहता हूँ। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग देखेंगे, identify the idiom phrase that can best substitute the underline segment. तो इसमें आपको बताना है कि जो अंडरलाइन सेगमेंट है, यहाँ पर मैंने ब्रैकेट में लिखा है इन ट्रबल, ठीक है, इसके स्थान पर आपको कोई ईडियम चूज करना है, ठीक। चार ऑप्शन है, चार ईडियम आपके पास हैं, देखते हैं हम लोग इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखेंगे तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर तीसरा अगर चौथा, तीसरा चौथा ऑप्शन देखें तो एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं एसएससी में, ठीक है, हर एक एग्जाम में CGL, CHSL, MTS हर एक जगह आए हुए हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इनका मीनिंग जानते हैं। तो a devil's advocate, devil's advocate का मतलब क्या होता है, जो किसी पर आ, किसी बात पर बहस करे, ठीक है, उसका तर्क दे, उसको बोलते हैं ए डेविल्स एडवोकेट, ठीक है। और लायंस शेयर, लायंस शेयर मतलब होता है सबसे बड़ा हिस्सा, लिख देते हैं सबसे बड़ा हिस्सा जो होता है, सबसे बड़ा हिस्सा उसको बोलते हैं लायंस शेयर, सबसे बड़ा हिस्सा, ठीक है, ये होता है लायंस शेयर। और ऑफ बेस, ऑफ बेस का मीनिंग क्या होता है, तो ऑफ बेस का मतलब हो जाता है गलत, इसका मीनिंग होता है गलत, यानी कि मिस्टेकन, मिस्टेकन, ठीक है। तो आप लोग इनको ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर हमारा जो आंसर क्या होगा, देखिए इन ट्रबल, इन ट्रबल जो आपका ईडियम होगा वो होगा अप इन द क्रीक, ये इसका मीनिंग होता है इन ट्रबल का, अप इन द क्रीक. तो आपको एक ईडियम अपनी कॉपी में जरूर लिख लेना है, ये तो आपको लिखना है तीनों, उसके अलावा be up, be up in the creek, ठीक है, इसको अपनी कॉपी में आप लोग लिख लेंगे, be up in the creek. इसका मीनिंग क्या हो जाता है, तो बी इन सीवियर डिफिकल्टीज, ठीक है, और ट्रबल, तो be in severe difficulties, D I double F I diffi C U L T I E S, ठीक है, सीवियर डिफिकल्टीज, आप लोग इसका करेक्ट मीनिंग इसको लिख लेना ठीक से, ठीक है। तो बी इन सीवियर डिफिकल्टीज और ट्रबल लिख सकते हैं, और T R O U B L E, ठीक है। तो बहुत सारी मुसीबतों में घिरा हुआ, इसको बोलते हैं be up in the creek. तो आप लोग इसको अपनी कॉपी में लिख लेना। फिलहाल इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका भी मीनिंग हो जाएगा इन ट्रबल, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसमें देखेंगे हम लोग, यहाँ पर आपको सिनोनिम फाइंड करना है और जो वर्ड है कौन सा है, ट्रेचेरस, ठीक है, इसके लिए आपको यहाँ पर सिनोनिम बताना है। तो देखते हैं हम लोग, आपको सेंटेंस पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको इसका मीनिंग डायरेक्ट पता होना चाहिए, एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, ठीक है। तो ट्रेचेरस, डिवोटेड, ट्रांजिएंट, रावेनस और डिसलोयल, ठीक है। ट्रेचेरस आपको सिनोनिम बताना है, इसका मतलब होता है विश्वासघाती, ठीक है, विश्वासघाती, ठीक है, आप लोग ध्यान रखेंगे, यानी कि डिसलोयल क्या हो जाएगा, dis L O Y A L, disloyal, ठीक। तो ऑप्शन नंबर चार आपको पता हो गया, इसमें करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर चार, विश्वासघाती, डिसलोयल, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर डिवोटेड, मैंने आपको पिछले वीडियो में दो बार इसको बताया था, ठीक है, कई बार एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। डिवोटेड होना यानी कि किसी चीज़ के लिए समर्पित होना, ठीक है। ट्रांजिएंट का मतलब क्या होता है, क्षणिक, ट्रांजिएंट मतलब क्या होता है, क्षणिक होता है, आप लोग ध्यान रखेंगे। और रवेनस, ठीक है, रवेनस का मीनिंग क्या होता है, तो रवेनस का मतलब होता है, अ, एक्सट्रीमली हंग्री, एक्सट्रीमली हंग्री, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, बहुत अधिक भूखा होना, एक्सट्रीमली हंग्री, बहुत भूखा, ठीक है। या फिर इसको हिंसक भी कह सकते हैं, हिंसक भी इसका मीनिंग होता है, हिंसक, हिंसक, लुटेरा, ठीक, ये सब इसके मीनिंग हो जाते हैं, आप लोग इनको ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आपको क्या करना है इसमें, part of the following sentence have been underlined and given as options, select the option that contains a spelling error, ठीक है। तो आपको जो चार इसमें अंडरलाइन किए गए हैं इनका आपको करेक्ट स्पेलिंग बताना है, कौन सी स्पेलिंग गलत है, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे हम लोग तो कंस्ट्रक्टिव है, सिग्निफिकेंस है, लुक्रेटिव है और कंसीडरेशन है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, पहला ऑप्शन है कंस्ट्रक्टिव और कंसीडरेशन, सिग्निफिकेंस, लुक्रेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग इसको फाइंड करें, तब तक हम इसके आंसर मीनिंग बताते हैं। देखिए कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव मतलब निर्माण करने वाला, ठीक है। अगला है कंसीडरेशन, कंसीडरेशन कंसीडर से समझिए, कंसीडर माने किसी चीज को कंसीडर करना, ध्यान रखना, ठीक है। तो कंसीडरेशन मतलब होता है सोच विचार करना, ठीक है, सोच विचार, सोच विचार, ठीक। तो आप लोग इसको लिख लेना। उसके बाद यहाँ पर सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस मतलब होता है इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण कोई चीज़, इंपॉर्टेंट, ठीक। तो आप लोग इसको लिख लेंगे। और इसका आंसर क्या होगा, लुक्रेटिव, ठीक है। इसमें आंसर क्या है, लुक्रेटिव। इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होती है, तो एल you see, creative लिखा है ना, तो क्रिएटिव नहीं होता, क्रिएटिव होता है, ठीक है, C R A T I V E, lucrative. और इसका मीनिंग क्या होता है, तो लुक्रेटिव का मतलब होता है लाभदायक, लाभदायक, ठीक है, लाभदायक, लाभप्रभ, ठीक है, फ्रूटफुल इसका हो जाता है आंसर, ठीक, प्रॉफिटेबल, फ्रूटफुल, ये सब इसका आंसर मीनिंग होगा, ठीक। तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें देखिए क्या करना है। यहाँ पर है select the most appropriate option that can substitute the underline segment in the given sentence. तो आपको सब्स्टिट्यूशन करना है, यानी कि इंप्रूवमेंट करना है, ठीक है। देख लेते हैं, Govind is improving his communication skill with a view to become a journalist, ठीक है। तो यहाँ पर इसको आपको इंप्रूवमेंट करना है। तो भाई यहाँ पर एरर क्या है, देखिए जो यहाँ पर फ्रेज लिखा है विथ ए व्यू टू, ठीक है, विथ ए व्यू टू, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इसके बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करते हैं विथ ए व्यू टू के बाद में, ठीक। तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पहले भी बहुत बार आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, बिकम, बिकम नहीं होगा, बिकमिंग होगा, ठीक है, बिकमिंग इसका आंसर हो जाएगा। वर्ब की आईएनजी फॉर्म यहाँ पर हमको लगाना होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें देखेंगे आपको एंटोनिम फाइंड करना है और कैपिटलाइज वर्ड, ठीक है। जो यहाँ पर कैपिटल में वर्ड लिखा है, यानी कि ये लिखा हुआ ब्रिस्क, ठीक है, इसका आपको एंटोनिम बताना है। Slow, late night, dusky, quick, तो क्या हो जाएगा, देखिए ब्रिस्क का मतलब होता है तेज, ब्रिस्क का मतलब क्या होता है? तेज, यानी कि इसका एंटोनिम बताना है विलोम शब्द, तो क्या हो जाएगा? स्लो, धीमे, ठीक है। और लेट नाइट, डस्की, डस्की मतलब क्या होता है? धुंधला, ठीक है, धुंधला या फिर काला, ठीक है, ये सब इसके मीनिंग होते हैं, धुंधला, काला, ठीक है। तो आप लोग इनको ध्यान रखेंगे। और क्या कह सकते हैं? डार्क, ठीक है, डार्क कह सकते हैं, तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। क्विक, क्विक मतलब तुरंत, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, इसको देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे हम लोग। Select the option that can be used as one word substitute for the given option of the group of the word, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है। चलिए देखते हैं। A person who enjoys doing dangerous things, मतलब कोई भी व्यक्ति जो डेंजरस काम को करने के लिए एंजॉय करता है, ठीक है, in a way that other people may think is stupid, जिसको कि दूसरे लोग सोचते हैं कि ये स्टूपिड कर रहा है। तो इसमें हम लोग देखेंगे तो इसका आंसर क्या होगा? कैवेलियर, लुनेटिक, गैलेंट, डेयरविल, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा डेयरविल, ठीक है, डेयरविल इसका आंसर होगा, जो खतरनाक काम को करने को एंजॉय करता है, ठीक, एंजॉय के रूप में करता है, और in a way that other people may think it is stupid, और जिसको कि दूसरे लोग समझते हैं कि बहुत बेवकूफ़ है, स्टूपिड है, ठीक है, उसको बोलते हैं डेयरविल। डेयरविल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है साहसी, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? साहसी। तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट वन वर्ड है, ये आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर देखें कैविलियर, तो कैविलियर भी एग्जाम में कई बार आ चुका है वन वर्ड में। इसका मतलब होता है घुड़सवार, ठीक है, क्या होता है? घुड़सवार, यानी कि घोड़ा की सवारी करने वाला, ठीक है। उसके बाद लुनेटिक, लुनेटिक मतलब होता है पागल, ये one word, oh sorry one word में भी आया है, सिनोनिम एंटोनिम में भी पूछा जाता है, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, पागल है, ठीक है। उसके बाद गैलेंट, गैलेंट मतलब होता है वीर, बहादुर, ठीक है, ब्रेव, तो आप लोग इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, ब्रेव, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे, एग्जाम में भी बहुत बार आए, जितने भी वर्ड हैं सभी एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। और देखिए यहाँ पर मैं आपको अब जो है Chsl 2023 के भी इंग्लिश क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराने जा रहा हूँ, ठीक है। इसके जस्ट बाद हम लोग Chsl के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, तो आप लोग उनको भी अच्छे से जरूर लगाइएगा। यहाँ पर आपको सब कुछ बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिलता रहेगा, सारा कंटेंट आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। और जीएस की भी क्लासेस चल रही हैं, करंट अफेयर आपको मैं लगातार दे रहा हूँ, जो, जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनके करंट अफेयर आपको हिंदी में दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप, आप लोग जो है सभी वीडियोज़ को अच्छे से लगाते रहिए, सभी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक। फिलहाल चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, और प्लीज़ आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे यह है पैराजम्बल यानी कि सेंटेंस अरेंजमेंट, ठीक। चलिए देखते हैं, तो आपको अरेंज करना है इन सेंटेंस को। तो हमारे पास ऑप्शन सबसे पहले देखते हैं, तो एक ऑप्शन ए से, डी से, सी से, दो ऑप्शन सी से शुरू हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि तो यानी कि बी हमारा पहला सेंटेंस नहीं होगा, ठीक है, बी जो है हमारा पहला सेंटेंस इसमें नहीं होगा। तो उसके बाद देखते हैं हम लोग, दो ऑप्शन सी है तो हम लोग सी को सबसे पहले पढ़ लेते हैं। The olive is a well known Mediterranean native evergreen tree, ठीक है। तो ओलिव के बारे में बताया, ओलिव मतलब क्या होता है, जो एक पौधा क्या बोलते हैं इसको, जैतून कह सकते, ठीक है, जैतून शायद होता है इसका मतलब, ठीक है। तो जैतून का जो पेड़ होता है उसके बारे में बताया गया है कि is a well known Mediterranean native evergreen, ठीक है, tree whose fruit and oil are used cuisine and cooking, ठीक है, क्यूसिन एंड कुकिंग। तो क्यूसिन का मतलब क्या होता है, क्यूसिन का मतलब होता है भोजन, ठीक है, आप लोग इसको भी ध्यान रख लेंगे, एग्जाम में शायद आया है ये भी, ठीक है, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे। क्यूसिन, क्यूसिन माने होता है भोजन, ठीक है। और अगर हम लोग डी पढ़ें, डी वाले ऑप्शन को, तो एज ए रिजल्ट, तो ये तो परिणाम बता रहा है, ठीक है। जब रिजल्ट होता है तो रिजल्ट कहाँ पर आता है, सेंटेंस के अंत में, ठीक है, किसी भी जो है मतलब ये लास्ट वाला सेंटेंस बनता है, ठीक है, रिजल्ट वाला परिणाम बताता है किसी चीज़ का, तो ये लास्ट में आता है, ठीक, तो ये तो नहीं होगा। और हमारे पास एक बचा है ए वाला, तो the olive tree grow slowly yet lives a long time, ठीक है। तो इस ओलिव ट्री के बारे में आगे बताया गया है, तो यानी कि हमारा जो है सेंटेंस सी से ही स्टार्ट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले सी वाला ऑप्शन हमारे पास आएगा, तो सी के बाद ए आएगा या डी आएगा। तो मैंने आपको बताया, तो डी क्या होता है, डी आपको परिणाम बता रहा है, बिल्कुल लास्ट में आता है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल लास्ट में जाएगा और फिर उसके बाद ए बच गया है तो ए वाला हमारा आएगा, तो सी ए डी बी हमारा करेक्ट पेयर इसमें बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस ट्री के बारे में बताया गया है कि ये बे-, अ, ये मतलब जाना पहचाना है, मेडिटेरेनियन नेटिव एवरग्रीन ट्री है, मतलब मेडिटेरेनियन के पास पाया जाता है, जो मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है, शायद उसकी बात कर रहा है कि वहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। और tree whose fruit and oil, जिसका कि फल और तेल जो है खाने में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके अलावा the olive tree grow slowly yet lives a long time, जो ओलिव ट्री है ये धीरे धीरे बढ़ता है फिर भी लंबे समय तक रहता है, ठीक है। तो बाकी आप लोग इसको पूरा पढ़ लीजिए, आगे चलते हैं। ये भी पैराजम्बल क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं हम लोग। यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले ऑप्शन, तो एक ऑप्शन बी से शुरू हो रहा है, एक डी से, एक सी से, दूसरा भी सी से, ठीक है। तो दो ऑप्शन सी से हैं, एक बी से, एक डी से, तो पहला वाला हमारा नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं बी वाला, the uniqueness of this nation. अब यहाँ पर देखिए आया है दिस नेशन, यानी कि किसी नेशन के बारे में बताया गया है, ठीक। तो बी से भी नहीं होगा, तो बी हम काट देंगे, क्योंकि ये जो नेशन है, जिस नेशन की बात हो रही है उसको पहले इसमें बताया गया होगा, ठीक है, तो नहीं होगा बी से। डी वाला देखते हैं, बट। अब यहाँ पर देखिए सेंटेंस बट से शुरू हो रहा है, ठीक, तो ये भी नहीं होगा। इसका मतलब है कि इसमें जो है सी से आपका शुरू होगा, ठीक है। तो बात करते हैं India a very large country with many religions, ठीक है। तो यहाँ पर अपने देश भारत के बारे में बताया गया है कि वेरी लार्ज कंट्री, बहुत बड़ा कंट्री देश है, और विथ मेनी रिलीजन्स, यहाँ पर बहुत सारे धर्म भी पाए जाते हैं, मेनी मेनी कल्चर्स, ठीक। तो आपका सी से स्टार्ट होगा, and many languages has been achieving success in all fields, ठीक है। उसके बाद या तो ए आएगा या फिर बी आएगा, देखते हैं हम लोग क्या आएगा। सो द प्रॉब्लम्स, अब यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम्स के बारे में बता, पता नहीं कौन सी प्रॉब्लम है, ठीक है, तो ये हमको नहीं पता, ठीक, तो यानी कि बी वाला ही आएगा, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट होगा।
The uniqueness of this nation lies in its unity in diversity due to which there are problems here and there at times, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये प्रॉब्लम्स आ गई, ठीक है। अब उसके बारे में यहाँ पर बताया गया, उसके बाद में सो the problem, इस प्रॉब्लम के बारे में फिर से बात की गई, ठीक है। तो यानी कि आपका ये वाला होगा, बाकी आप लोग इसको पूरा अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है, वीडियो पॉज करके। आगे चलते हैं, अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। यहाँ पर आपको फाइंड करना है एंटोनिम। चलिए देखते हैं, पार्शियल, पार्शियल वर्ड है आपके लिए, तो पार्शियल का आपको बताना है एंटोनिम। तो देखिए अनबायस्ड, अनजस्ट, प्रेजुडाइज्ड, डाउटफुल, ठीक है। तो पार्शियल का मीनिंग क्या होता है? देखिए पार्शियल का मतलब होता है आंशिक, या, या फिर हम कह सकते हैं इसको पक्षपातपूर्ण, पक्षपातपूर्ण, ठीक है, पक्षपातपूर्ण। इसका मीनिंग हो जाता है प्रेजुडाइज्ड, प्रेजु सॉरी ये होगा prejudiced, D I C E D, prejudiced, या फिर आंशिक होता है पार्शियल, आप, आपको पता होगा इसका मीनिंग आंशिक भी होता है, ठीक है, किसी चीज़ का आंशिक भाग, ठीक है। तो यहाँ पर पक्षपातपूर्ण, तो आपको बताना है एंटोनिम, ठीक है। तो अनबायस्ड, अनजस्ट, प्रेजुडाइज्ड और डाउटफुल, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा अनबाइस्ड, इसका आंसर हो जाएगा अनबाइस्ड। ये इसका सिनोनिम बन, एंटोनिम बन जाएगा, और ये आपका ये इसका सिनोनिम होगा, पार्शियल का सिनोनिम प्रेजुडाइज्ड और एंटोनिम होगा अनबाइस्ड। अनबाइस्ड का मीनिंग क्या होता है? <clears throat> Unbiased मतलब होता है कि जैसे पक्षपातपूर्ण है ना, निष्पक्ष, क्या हो जाएगा? निष्पक्ष इसका होता है मीनिंग, ठीक है, निष्पक्ष, निष्पक्ष या फिर कह सकते हैं हम लोग इम्पार्शियल, ठीक है, इम्पार्शियल। तो पार्शियल का अपोजिट क्या हो जाएगा? इम्पार्शियल, तो ये इसका एंटोनिम हो जाएगा, ठीक। तो आप लोग उनको ध्यान रखेंगे। बाकी अनजस्ट, देखिए जस्ट मतलब होता है न्याय, ठीक है, जस्ट मतलब क्या होता है? न्याय। आप लोग इसको ध्यान रखें क्योंकि एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है, न्याय सिनोनिम एंटोनिम में पूछा गया है न्याय, ठीक है। तो जस्ट मतलब न्याय, तो अनजस्ट मतलब न्याय का उल्टा अन्याय कह सकते हैं, ठीक है, अन्याय हो जाएगा या फिर अन्यायपूर्ण, ठीक है, अन्यायपूर्ण इसका आंसर होगा। और प्रेजुडाइज्ड आपको बता दिया पार्शियल होता है, ठीक है, और डाउटफुल मतलब संदेह। तो आप लोग इनको भी ध्यान रखें, सभी इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है, इसको देखेंगे हम लोग। एक्टिव वॉइस आपको इसमें बताना है, ठीक है। तो एक्टिव वॉइस तो देखेंगे वर्ब हम लोग हैड बीन पोस्टेड, यानी कि हैड बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो आपको पता है कि जो पैसिव वॉइस होता है उसमें टेंस नहीं चेंज होता है, तो आपका जो एक्टिव वाला स्ट्रक्चर बनेगा उसमें होगा हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो देख लेते हैं कहाँ पर है, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये हो सकता है, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये भी हो सकता है, हैव नहीं आएगा, हैज नहीं आएगा, दो ऑप्शन बच गए। अब मिस्टर गुप्ता हमारा सब्जेक्ट है तो मिस्टर गुप्ता से स्टार्ट होगा, ठीक है, और इसमें स्टिल कहीं आया ही नहीं है, ठीक है, तो स्टिल कहाँ से आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, देखते हैं हम लोग क्या करना है भाई। पैसिव वॉइस में इसको बताना है, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा, थोड़ा छोटे फॉन्ट हैं, ठीक है। तो पैसिव वॉइस देखते हैं हम लोग। तो वर्ब देखेंगे हम लोग, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो पैसिव वॉइस क्या बन जाएगा, अभी हमने बनाया था उसी तरीके से ये भी है। वहाँ पर एक्टिव वॉइस आपको फाइंड करना था, यहाँ पर पैसिव वॉइस। तो हैड बीन प्लस वर्ब की third form, had been plus verb की थर्ड फॉर्म, ये आपका पैसिव बनेगा। तो कहाँ होगा देख लेते हैं हम लोग। हैड प्लस पास्ड नहीं होगा, बीन आना चाहिए। हैड बीन पास्ड ये हो सकता है, वाज नहीं आएगा, वाज नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसको देखेंगे हम लोग और इसमें आपको एरर फाइंड करना है, ठीक है। It was by a chance he saw a movie in a theatre, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा एरर क्या है। तो एरर यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसमें है, ठीक है। ये गलत फ्रेज होता है, हम लोग लिखते हैं बाई चांस, ठीक है, बाई ए चांस नहीं बाई चांस लिखा जाता है, ठीक है। ये फ्रेज कहीं करेक्ट होगा आपका, तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें देखेंगे हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपको बताना है। और CGL में जितने भी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आए थे और ईडीएम, उनके सभी अलग से भी वीडियो दे दिया है, तो आप लोग उसको भी जरूर लगा लेना। यहाँ पर प्लेलिस्ट में आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ईडीएम, हर एक चीज़ की प्लेलिस्ट मिलेगी। आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए और जो भी टॉपिक आपको पढ़ना है, ये मत सोचिए कि CGL में आया है, एमटीएस में आया है, सीपीओ में, ये मत बिल्कुल भी मत सोचिए। एसएससी के किसी भी एग्जाम में पूछा गया कोई भी क्वेश्चन हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। एमटीएस का क्वेश्चन CGL में पूछा जाता है, CGL क्वेश्चन जीडी में पूछा जाता है, ठीक है। तो हर एक एग्जाम के क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट होते हैं, हर एग्जाम में आते हैं। तो बिल्कुल इसको दिमाग से निकाल ही दीजिए कि CGL का है या Chsl का है या फिर एमटीएस का है, आपको सभी एग्जाम्स के क्वेश्चन लगाने ही लगाने हैं, ठीक है। तो इसमें देखते हैं वन वर्ड, फॉरसेकन और neglected child who has no home and spend most of his time on the streets. मतलब कि फॉरसेकन मतलब छोड़ा गया या फिर, ठीक है, छोड़ा गया बच्चा, child who has no home, जिस मतलब ऐसा बच्चा जिसको छोड़ दिया गया है, जिसका कोई घर नहीं है, जो अपना अधिकतर समय जो है सड़कों पे बिताता है, उसको क्या बोलेंगे, ठीक, वैफ, फुगेटिव, वल्नरेबल, मिसक्रिएंट, ठीक है। तो इसका आंसर होगा वैफ। एग्जाम में पहले भी बहुत बार आ चुका है वैफ, ठीक है। वैफ मतलब होता है आवारा, क्या होता है आवारा, या फिर छोड़ दिया गया हो जिसको, उसको बोलेंगे, ठीक है, जिसका कोई ना हो, ठीक है। और फुगेटिव, फुगेटिव मतलब होता है भगोड़ा, ठीक है। फुगेटिव जैसे भाग जाते हैं लोग, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, ठीक है, मतलब बैंकों से बहुत ज़्यादा कर्ज ले लिया, भाग गए, उसको बोलते हैं फुगेटिव, भगोड़ा, ठीक है। वुलनरेबल क्या होता है, तो वुलनरेबल का मीनिंग होता है, आ, कह सकते हैं जिसको भेदा जा सके, ठीक है, यानी कि अभेद्य, सॉरी भेदा जा सके, ठीक है, तो भेद्य, अभेद नहीं भेद हो जाएगा, ठीक है, जिसको भेदा जा सके भेद्य, ठीक है। तो इसको आप लोग लिख लीजिएगा भेद्य, या फिर इस तरीके से लिखिए भेद्य, ठीक है, या फिर भेद्य, या फिर हम कह सकते हैं कि असुरक्षित, ठीक है, असुरक्षित ये भी हो जाएगा। तो इसको आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। तो क्या होगा, विलनरेबल, विलनरेबल मतलब अभेद्य, असुरक्षित, और इसको कह सकते हैं परमिएबल, ठीक है। इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, परमिएबल, सिनोनिम अगर देखें परमिएबल, तो आप लोग इसको भी ध्यान रखें। उसके अलावा मिसक्रिएंट, मिसक्रिएंट मतलब जो मिसक्रिएंट कर दे, ठीक है, यानी कि बदमाश, बदमाश इसका मीनिंग होता है, बदमाश, शरारती, ठीक है, ये सब इसका मीनिंग हो जाएगा। पाखंडी, आप लोग इनको ध्यान रखें, यानी कि वाइल, ठीक है, वी I L E, vile इसका सिनोनिम होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14, इसको देखेंगे। इसमें आपको select the most appropriate word which is nearest in meaning, ठीक है। तो नियरेस्ट इन मीनिंग यानी कि आपको सीधा सीधा सिनोनिम बताना है, साइनो बताना है आपको। देखते हैं हम लोग अंडरलाइन वर्ड, तो अंडरलाइन वर्ड कौन सा होगा भाई इसमें देखते हैं। One should follow the role models in life, ठीक है, तो इसमें हो जाएगा फॉलो, फॉलो वर्ड के लिए आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है। नज़दीकी वर्ड इसका जो मीनिंग होगा वो बताना है। तो इम्यूलेट और चेरिश, एडमायर, रिवार्ड क्या हो जाएगा, तो फॉलो मतलब किसी को फॉलो करना, ठीक है, तो उसका क्या हो जाएगा इसमें, इमुलेट करना, यानी कि किसी को इमुलेट करना, इसका जो है इमुलेट आपका सिनोनिम बन जाएगा फॉलो का। तो इमुलेट का मीनिंग क्या होता है, <clears throat> अनुकरण, अनुकरण करना या फिर नकल करना किसी की, ठीक है, नकल करना, नकल को क्या बोलते हैं, जो मतलब जैसे मिमिक्री करना, ठीक, mimicry, M I M I C R Y, ठीक, मिमिक्री, तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा। चेरिश, चेरिश मतलब <clears throat> जैसे मतलब समाप्त हो जाना उस तरीके से चेरिश। एडमायर माने प्रशंसा करना, रिवार्ड आपको पता है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15, इसको देखेंगे, एंटोनिम आपको फाइंड करना है, ठीक है। ट्राइवियल, ट्राइवियल वर्ड के लिए एंटोनिम बताना है, तो होपफुल, फियर्स, कॉमन, सिग्निफिकेंट, ठीक है। तो एंटोनिम, ट्राइवियल मतलब होता है तुच्छ, क्या होता है तुच्छ, मतलब जिस महत्वहीन कह सकते हैं, महत्वहीन, महत्वहीन, ठीक है, तो तुच्छ, महत्वहीन। तो इसका आंसर क्या होगा, अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले, सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट मतलब होता है इंपॉर्टेंट, ठीक, तो जो कोई चीज़ जो इम्पोर्टेंट हो, इम्पोर्टेंट, ठीक, तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा। और फियर्स, फियर्स मतलब होता है डरावना, भयानक, कॉमन साधारण, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16, इसमें आपको फिर इसमें भी एंटोनिम बताना है। सिनोनिम एंटोनिम से बहुत सारे क्वेश्चन पूछा है। देखिए अगर आप एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और इंग्लिश की बात करें तो आपको सबसे पहले वोकैब पढ़ना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले फोकस वोकैब पर करना चाहिए और प्रीवियस ईयर सभी वोकैब एक बार अपनी कॉपी पे जरूर लिखें, ठीक है। प्रीवियस ईयर में जितनी भी वोकैब आए हैं उनको जो है अपनी कॉपी पे ज़रूर लिखें। और इसके लिए मैंने भी बहुत सारे वीडियोज़ आपको दिए हैं, synonym, antonym, one word, idiom, ठीक है, इनको सबसे पहले पढ़ें। और वन वर्ड पढ़ना बहुत ही आसान होता है, तो आप लोग वन वर्ड को वन वर्ड से शुरू करें। और वन वर्ड में जो भी जितने भी ऑप्शन, एक ऑप्शन में मतलब एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन होते हैं, ठीक है, तो वहाँ से आप लोग उठाएं, सभी ऑप्शन को लिखते हुए चलें। वहाँ से क्या होगा, आपका सिनो-, सिनोनिम भी तैयार होगा, एंटोनिम भी, वन वर्ड, ठीक है, उसमें ईडियम भी, फिल इन द ब्लैंक्स, आपको इंग्लिश के समझने की क्षमता भी बढ़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले वन वर्ड अच्छे से कर लें एक बार। बहुत सारे वीडियोस मैंने दिए भी हुए हैं, एम टी एस के, सी एच एस एल के, सी पी ओ, सी जी एल, ठीक, हर एक एग्जाम के, सी एच एस एल और वो सिलेक्शन पोस्ट जो होता है उसके भी क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। तो प्लेलिस्ट में जाइए, सबसे पहले वोकैब पढ़िए, बाद में ग्रामर पर फोकस कीजिए, ठीक है। तो ग्रामर के क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते हैं, सबसे ज़्यादा वो क्वेश्चन वोकैब से ही आते हैं। आपको पता होगा, आपने अगर पंद्रह क्वेश्चन ये पंद्रह सेट सॉल्व कर लिए हैं तो आपको पता चल गया होगा सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा जैसे वो जो आपके जो कॉमन एरर के क्वेश्चन आ रहे हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के आ रहे हैं, आपने अभी देखा होगा कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट में सीधा सिनोनिम पूछ रहा है, ईडियम से पूछ रहा है, ठीक है। कॉमन एरर में देखा होगा ईडियम के एरर बता रहे हैं, ठीक है। जैसे पिछले वीडियो में एक क्वेश्चन आया था ईडियम वाला, ठीक है, उसमें एरर था। तो आप लोग सबसे पहले फोकस कहाँ करें, वोकैब के ऊपर, ठीक है। और वोकैब के लिए बहुत सारी क्लासेस हमारे पास हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, उनको सबसे पहले लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल देखते हैं अबेट। अबेट के लिए आपको एंटोनिम बताना है, ठीक है। Subside, sub subside, lessen, sustain, increase. देखिए अबेट का मीनिंग क्या होता है, तो अबेट का मतलब हो जाता है कम करना, ठीक है। क्या होता है, कम करना। और सभी वर्ड के मीनिंग अगर आपको जिन जिन भी वर्ड की मीनिंग आपको नहीं आती उनको जरूर नोट करते हुए चलें, ठीक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अबेट मतलब होता है कम करना, ठीक है। तो यानी कि क्या हो जाएगा, कम करना या फिर कह सकते हैं घटाना, ठीक है। तो इसका मीनिंग क्या होगा, subside, lessen, sustain, increase. Antonym बताना है ना, तो इंक्रीज बढ़ाना, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे चलें और यहाँ पर लेसन मतलब भी होता है कम करना, सस्टेन माने किसी चीज़ को बनाए रखना, सबसाइड माने भी कम करना, ठीक है। ये इसका सिनोनिम बन जाएंगे, कम करना। और लेसन मतलब भी कम करना, तो ये भी, ये दोनों इसके क्या हुए हैं, सिनोनिम बन जाएंगे, ठीक है, अबेट को। तो इस तरीके से सभी वर्ड अच्छे से आप लोग पढ़ते हुए चलें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखेंगे, इसमें क्या करना है आपको, sentence have been underlined and give given as option, select the most error आपको बताना है, ठीक है। मो select the option that contains an error, ठीक है। तो किस ऑप्शन में एरर है, हैज़ not being, तो बस आपको समझ में आ गया होगा कि हैज़ जो होता है, हैज़ के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो बिल्कुल गलत है, I N G आता ही नहीं है, तो इसी में एरर हो जाएगा, ठीक है। तो कहाँ पर बीइंग, ठीक है, आपको क्या करना है भाई, select the option that contains an error, ठीक। तो बीइंग आपका इसमें एरर हो जाएगा, ठीक है, बीइंग नहीं होगा, बीन हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 इसको देखेंगे, ये एक ईडियम है और इस ईडियम को आपको मीनिंग बताना है। Go back to the drawing board, exam में पहले भी बहुत बार आ चुका है, ठीक है, हर एक एग्जाम में आया है, Chsl में भी आया है, सीपीओ में भी आया है। Go back to the drawing board मतलब इसका होता है कि किसी चीज़ को फिर से शुरू करना, ठीक है, यानी कि लिख सकते हैं हम लोग फिर से शुरू करना, ठीक। तो क्या हो जाएगा, स्टार्ट ओवर। इसका आंसर क्या होगा, स्टार्ट ओवर, ठीक है, शुरुआत से कोई चीज़ फिर से शुरू कर देना, ठीक। तो back to, go back to the drawing board, आप लोग इसको ध्यान रखें। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19, इसको देखेंगे। और भाई आप लोग जो है वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसमें आपको क्या करना है, फ्री फ्रॉम स्पेलिंग एरर्स, आपको उस सेंटेंस को चूज करना है जिसमें कोई भी स्पेलिंग एरर नहीं है, ठीक है। देखते हैं हम लोग, वन बिल्कुल सब में है, नीड्स तो नीड्स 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 इसमें भी सही है, टू सबके बाद आया है, अबाइड अडाई, अच्छा यहाँ पर देखिए डी आ गया, ठीक, तो अडाइड नहीं होता है, अबाइड होता है, तो ऑप्शन नंबर दो तो कट जाएगा। फिर अबाइड है, अबाइड सब में है, बाई है, सर्टेन तो दूसरे को तो आपको ध्यान ही नहीं देना, दूसरा गलत ही पहले से, ठीक है। तो C E R T A I N, C E R T A I N certain, ये भी सही है। इंस्ट्रक्शंस तो ई एस नहीं होता इंस्ट्रक्शन में, ये भी गलत हो जाएगा। इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस ये भी सही है। इन एवरी सोसाइटी, तो सोसाइटी कौन सी स्पेलिंग गलत सही है आपको ये बताना है, ठीक है। अब आप लोग इतना तो कर ही सकते हैं, ठीक, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। सोसाइटी, अब आपको केवल सोसाइटी की मीनिंग करेक्ट करना है, ठीक, तो आप लोग इसको कमेंट करके बता देना इसका आंसर। अब चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 20 है। आज मैं आपको क्लोज टेस्ट नहीं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। चलिए हैं बोलते क्वेश्चन नंबर 20, इसको देखेंगे। यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक्स है। The doctor 2 tables per day, ordered, prescribed tablets, ठीक है, टेबल नहीं टैबलेट्स, एडवाइज्ड, प्रपोज्ड, तो क्या हो जाएगा भाई, डॉक्टर जो है प्रिस्क्राइब करते हैं, ठीक है, प्रिस्क्राइब करते हैं मतलब सलाह देना, ठीक है, मतलब कि एक तरीके से सलाह। डॉक्टर जो है दवा खाने को प्रिस्क्राइब करते हैं, मतलब कि आप डेली जो है 2 टैबलेट लीजिए, ठीक, प्रिस्क्राइब किया डॉक्टर ने, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा। तो आज हमने इसका जो है क्वेश्चन नंबर 15 सॉल्व किया है, ठीक है। और आगे मैं आपको Chsl के सॉल्व कराऊंगा, तो आप लोग उसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम हो उसके लिए आप लोग कमेंट करके जरूर पूछ लें। अगर कोई चीज़ ना समझ में आई हो, ठीक है, या फिर आपको लगता हो कि मैंने कुछ गलत बताया हो, तो उसके लिए आप लोग कमेंट जरूर कर दें, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, all the best.